पारत सरकार ने दोहजार वी विच इंकम टाक्स रजीम विच चेंजिस कीते सी New tax regime आई सी लेकिन new tax regime सेलेक्ट कीती जावे जा old tax regime सेलेक्ट कीती जावे ऐसे विच confusion अजे वी बढकरा रहे New tax regime विच काफी डिड़क्शन्स थे एक्सेंच नई सान ऐसी करके लोग की उस tax regime नाल अट्रैक्ट नहीं हो पाए एस टाक्स रजीम विच काफी एक्जेंशन्स ते डिड़क्शन्स मिसिंग साथ जिद्दा हरे, ल्टीए, एटीसी ते एटीडी आही रीजन सी कि लोग की नवी टाक्स रजीम वल अट्रैक्ट नहीं हो पाए लेकिन दोना विच्चो केडी टाक्स रजीम फॉलो करनी चाहिए ये जान देया ऐसने ही सबतो सौखा तरीका है नेट टाक्सिबल इंकम काल्कुलेट कर लाना सारे डिड़क्शन ते एक्जेंशन हटा के नेट टाक्सिबल इंकम काल्कुलेट कर लानी चाहिए है एस calculation तो ही पता चल जाएगा कि new tax regime त्वाड़े लेई है जा old one वैसे साध्य को शौर शौर्ट शौर्टकट्स भी ने जिड़े त्वाड़ी decision making विच help कर सकते ले जे त्वाड़ी salary 7 लाख है ता new tax regime त्वाड़े लेई बद्या रहेगी जे त्वाड़ी salary 10 लाख है ता old regime चुनो लेकिन एस case विच त्वाड़ी tax saving investment दो लाख 62,000 तो उत्ते होनी चाहिए दिया ताहीं है ते tax saving schemes विच 3,12,500 तो ज्यादा सेव किता होया है ता old regime select करो जे savings 3,12,500 तो काटने ता new regime better रहेगी 15,000 लाख salary वाले जे tax saving investment 3,75,000 दी कर देने ता old regime best है जे saving इस amount तो काट है ता select new regime वी ती चाड़ी ते पंजा लाख सलाना salary वाले वाले नो वी old regime benefit देगी जे tax saving investment 3,75,000 तो वाद है कारण है net taxable income दा काट जाना दसी गई amount जे तुसी save कार लाएं देयो ता old regime net taxable amount काटा दिन दिये ते automatically त्वानू काट tax देना पहेगा and this is how you select the old or the new tax regime साड़ी एस सिरीज नो त्वाटा बहुत प्यार पे सन्मान मिल रहा है उसले ही बहुत बहुत तानवाद ते एस सिरीज विच असी वक वक information लेके आवांगे एस सिरीज ते हर एपिसोड नो देखन लेही एभी पिसांजा नो subscribe कर लो ते फिलहाल एस वीडियो नो like, share करो